दोस्तों, एक बार फिर आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel unlock super properties में। आज हम आपके लिए Majitha Road पर एक सौ sq yard की न्यू बिल्ड Kothi लेके आए हैं, जो कि बहुत ही बढ़िया बनी हुई है। गुरु नानक देव हॉस्पिटल से सिर्फ पाँच किलोमीटर की दूरी पर गुरु हर राय एवेन्यू में ये लोकेटेड है। इसकी कीमत सिर्फ बयालीस लाख है। अगर आप इस प्रॉपर्टी को परचेज़ करने के लिए इंटरेस्टेड है तो आप हमारे से कांटेक्ट कीजिए। अगर हमारी दी हुई इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगती है तो हमारे चैनल को subscribe कीजिए। यह मेन रास्ता है जो गुरु हर राय एवेन्यू की तरफ जाता है। यहाँ पे सत्ताईस फुट की सड़कें हैं। आप ये Kothi देखिए, इसका फ्रंट साढ़े बाईस फुट का है। चारों तरफ बहुत ही अच्छे मकान बने हुए हैं। ये एक बंद गली है, सिक्योरिटी वाइज ये काफ़ी अच्छा है। मेन गेट से एंटर करते ही पॉर्च एरिया है, जिसके अंदर आराम से आप एक अपनी कार, बाइक और स्कूटर पार्क कर सकते हैं। लेफ़्ट हैंड पे एक टॉयलेट बनाया हुआ है, जिसमें फिटिंग अभी लगना बाकी है। आइए अब आपको घर के अंदर लेके चलते हैं। आठ फुट का लैमिनेटेड फ्लश डोर लगा हुआ है, उसी के साथ जाली का दरवाज़ा भी है। राइट हैंड पे स्टेयरकेस है जो फर्स्ट फ्लोर की तरफ जाती हैं। उसके अपोजिट पूरा लॉबी एरिया है, जिसको आप एज ए डाइनिंग रूम पे इस्तेमाल कर सकते हैं। छत पे डाउन सीलिंग बनी हुई है। आइए अब आपको KITCHEN दिखाते हैं। पूरी मॉडलर KITCHEN है, बहुत ही सुंदर वुडवर्क का काम हुआ है। वेंटिलेशन और रोशनी के लिए विंडो दी हुई है। काफ़ी स्पेशियस KITCHEN है। बैक साइड पे दो बेडरूम विद अटैच बाथरूम है। आइए अब आपको बेडरूम दिखाते हैं। ये बेडरूम नंबर वन है। इसका साइज़ तकरीबन ग्यारह फुट बाय ग्यारह फुट का है। छत के ऊपर डाउन सीलिंग का काम हुआ है। फ्लोरिंग के ऊपर विट्रीफाइड टाइल लगी हुई है वाइट कलर की, जो काफ़ी ही सुंदर है दिखने में।
आइए अब आपको बाथरूम दिखाते हैं। बाथरूम के अंदर भी काफ़ी सुंदर कलर की टाइल लगी हुई है। फिटिंग बैलेंस है, ये सब लगा के दी जाएगी आपको। वेंटिलेशन के लिए खिड़की दी हुई है। इसी के साथ कमरे से एक रास्ता शाफट की तरफ जाता है। डक्ट ऊपर से कवर की हुई है। प्रॉपर वेंटिलेशन का इंतज़ाम किया हुआ है। आइए आपको सेकंड बेडरूम दिखाते हैं। इसका साइज़ भी 11 फुट बाय 11 फुट है। छत के ऊपर डाउन सीलिंग का काम हुआ है। बेडरूम का एरिया सफिशिएंट है। इसमें आपका किंग साइज़ का बेड आराम से लग जाएगा। आइए अब आपको इसके साथ का बाथरूम दिखाते हैं। इस बाथरूम के अंदर भी काफ़ी ही सुंदर टाइल का काम हुआ है। बाथरूम की फिटिंग बैलेंस है जो आपको लगा के दी जाएगी। आइए आपको फर्स्ट फ्लोर की तरफ लेके चलते हैं। ये तीन फुट का स्टेयर केस है। इसके ऊपर ग्रेनाइट पत्थर लगा हुआ है। इसी के साथ स्टील की रेलिंग लगा के दी जाएगी आपको। फर्स्ट फ्लोर पर एंटर करते ही आपको एक बहुत बड़ा हॉल दिखाई देगा और बैक साइड पे दो बेडरूम है। ये एल शेप का हॉल है। आप इसके ऊपर देखिए, छत पे डाउन सीलिंग का काम हुआ है और फ्लोर पे विट्रीफाइड टाइल लगी हुई है। हॉल का साइज़ काफ़ी बड़ा है। इसको आप आराम से अपना लिविंग रूम की तरह इस्तेमाल कर सकते हैं और रोशनी के लिए विंडो दी हुई है। एक ये छोटा सा एरिया ड्राई पेंट्री के लिए बनाया हुआ है। आइए अब आपको पीछे की तरफ जो दो बेडरूम है वो दिखाते हैं। ये बेडरूम नंबर वन है। इसमें भी डाउन सीलिंग का काम हुआ है। इसका साइज़ तकरीबन 11 फुट बाय 11 फुट का है। रोशनी के लिए इसमें विंडो दी हुई है और इसी के साथ अटैच बाथरूम भी है। आइए अब आपको बाथरूम दिखाते हैं। ये फर्स्ट फ्लोर का बाथरूम है। इसके अंदर डबल कंट्रास्ट की टाइल लगाई हुई है। डाउन सीलिंग का काम हुआ है। बाथरूम की फिटिंग आपको इंस्टॉल करके दी जाएगी। वेंटिलेशन का भी प्रोविज़न है। आइए आपको सेकंड बेडरूम दिखाते हैं। इसका साइज़ भी 11 फुट बाय 11 फुट का है। डाउन सीलिंग का काम हुआ है। वेंटिलेशन और रोशनी के लिए विंडो है। इसके साथ भी अटैच बाथरूम है। इस कोठी के अंदर चार बेडरूम और चार बाथरूम है। इस बाथरूम के अंदर भी मार्बल टाइल लगी हुई है। काफ़ी सुंदर काम हुआ है। सैनिटरी की फिटिंग इंस्टॉल करके दी जाएगी। आइए अब आपको बाहर की तरफ बालकनी दिखाते हैं।
ये फर्स्ट फ्लोर की बहुत बड़ी बालकनी है, इसके ऊपर डाउन सीलिंग का काम हुआ है। यहाँ पे आप बड़े आराम से अपनी सिटिंग लगा सकते हैं और बरसात के दिनों में यहाँ पे चाय का आनंद ले सकते हैं। चारों तरफ देखिए काफ़ी अच्छे मकान बने हुए हैं। आइए अब आपको टेरेस की तरफ लेके चलते हैं। तीन फुट का ये स्टेयरकेस है, ग्रेनाइट मार्बल इस पे लगा हुआ है, स्टील की रेलिंग आपको लगा के दी जाएगी। थोड़ा सा स्टोर का एरिया ममटी के अंदर है। देखिए कितना ह्यूज टेरेस का एरिया है, साफ सुथरा, बिल्कुल नीट एंड क्लीन। ये डक्ट का एरिया है जिसको कवर किया हुआ है। ममटी के ऊपर 500 लीटर वाटर टैंक लगाया हुआ है। इसके अंदर सबमर्सिबल का प्रोविज़न है। चारों तरफ आप देखिए घर बने हुए हैं। अगर आपको ये प्रॉपर्टी पसंद है और आप इसको परचेज़ करना चाहते हैं तो आप हमारे से कांटेक्ट कीजिए। Amritsar में कोई भी प्रॉपर्टी आप सेल परचेज़ करना चाहते हैं उसके लिए भी आप हमारे से कांटेक्ट कर सकते हैं। अगर आपका कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट बॉक्स में हम।